जबलपूर जबले में स्वास्ते विवस्थाओं का हाल बेहाल है यहां जबले के सबसे बड़े अस्पताल सेट गोविंदास अस्पताल के आईस्यू के हालत बेहत खराब है आईस्यू में भरती मरीज अपने घरों से पंखा लेकर गर्मी से निपटने को इंतजाम कर रहे है यहां आईस्यू के सब ही एसी खराब हैं देखें एंटी टीवी की एक खास रपोर्ट इतनी गर्मी पाड़े है वारीज को अकर अराम ने मिलेकर रिलेक्स नहीं कर रहे है और इसके लिए क्या है कि आईस्यू में असी लगे थे यह नहीं की दौरा लगाये गये लिए और यह खराब हो गये हैं और हमने इसके लिए दो लोगों को अलड़ी कह दिया है काम तक या कल सुबह तक यहां पर एसी फिट हो जाएंगे और एसी फिट होने के बाद जो है मरीजों को रहात मिले जिशनल हेल्थ मिशन के द्वारा यहां पर स्थापित किये गए थे और वो कई साल से कारे रहत है तीन-चार साल हो गए उनको तो अब हम नए एसी यहां लगवा जिला चिकतसाला है यह सिर्फ जबलपुर नहीं आसपास के कई जिलों के मरीज यहां अपना इलाज करने आते हैं लेकिन पिछले 10 दिनों से इस चिकतसाला के जो आई-सी-उ है उसके एसी बंद है आई-सी-उ का ऐसा बनाया जाता है जर्म्स प्रूब ताकि बाहा की हबा अंदर ना आ सके लोगों को इंफेक्शन ना हो सके अब एस एक ऐसे रूम में यदि एसी बंद होंगे तो जो पेशेंट से जो मरीज है उनके क्या हाल है वो वही जान सकते हैं अब तो यह इस्तिती हो गई है कि मरीजों ने अपने घर से पंखे मंगाना शुरू कर दिये है लेकिन जो दूसरे शेहरों से मरी जाये थे जिनके पास पंखे नहीं है या जिनकी आर्थिक एस्तिती ठीक नहीं है वो लगातार दस दिनों से अपने पेशेंट के उपर हाथ से पंखा जल रहे हैं जानकारों का कहना है कि अभी आचार सहीता चल रही है इसलिए एसी नहीं लगवाए जा सकते